हेलो फ्रेंड नमस्कार आपका स्वागत है मेरे चैनल पर देखिए आज मैं नीटू आज मैं बनाने जा रही हूं अंडे की बहुत ही टेश्टी इतम सब्जी जो की मेहमानों को खिलाएंगे तो मेहमान एकदम खुस हो जाएंगे तो इस तरह से सब्जी बना के जरूर आप प्राइ कीजेगा तो देखिए इसके लिए मैंने छे अंडे लिया है छे अंडे को बॉयल करके लिया है और इस तरह से देखिए हम चीरा लगा देते हैं अंडे में ताकि अंडे में जो भी रस है वो अंदर तक जाए तो साड़े अंडे को हम इस तरह से चीरा लगा दे रह एक इंच अद्रा कटुपरा आठ दसकली लहसन और दो मिडियम साइज के प्याज लिए है से रफली चॉप कर लिया है प्याज को आप बदाम के जगा पे काजू भी ले सकते हैं तो इधर देखिए कढ़ाई में मैंने तेल गरम होने के लिए चड़ा दिया है तो अब हम मसाल ले लेते हैं मसाले को भूनने में एक से दो मिनट के शारे चीज को मैंने डाल दिया है तो अच्छे-उलटकल धिया हम इसको अच्के सरे कर लेते भी कि ओ किर तो आप इस तरह से जब भी मसाले करके बनाएंगे तो बहुत ही टेश्टी अंडे की सब्जी बनती है तो देखिए मैंने इसको फ्राई कर लिया है तो फ्राई करके हम इसको क्या करेंगे कि ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे तभी पीसेंगे यह देखिए फ्रेंड अच्छे से फ्राई हो गया है तो अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देते हैं और इसमें थोड़ा सा नमक डाल दे रहे हैं जिसे कि यह प्याज क्या होगा ना गरम सी यह सॉफ्ट हो जाएगा तो एक दो मिनट और चला लेते हैं और साथ में देखिए मैंने दो हरी मिर्च भी डाल दिया है आप चाहो तो हरी मिर्च को काटके भी डाल सकते हैं तो पेस्ट में बना देने से क्या होता है कि बहुत अच्छा टेस्ट आता है हरी मिर्च का आपको तीखा पसंद हो तो और तो अब हम इसको पीस के पेस्ट बना लेते हैं थोड़ा सा पानी डाल के इसको पेस्ट को बनाएंगे यह देखिए मेरा हो गया है तो फिर से देखिए मैंने कड़ाई में थोड़ा सा तेल डाल दिया है गरब होने के लिए तब तक मैंने पेस्ट बना लिया था तो साथ में देखिए एक चमच घी डाले हैं तो घी के जगा पर बटर भी डाल सकते हैं जो आपको पसंद हो तो देखेगी मेल्ट हो गया है अच्छे से तो अब हम इसमें थोड़े से जीरे डाल देते हैं जो भी खरागरा मसाला हो वो डाल सकते हैं जो भी आपको पसंद हो वो डाल सकते हैं तो देखेए एक तेजपार्ट डाल दिया है हमने तो साथ में थोड़ा सा डिचीरा डाल दे रहे हैं और एक सूखी मिर्च को तोड़के डाल दे रहे हैं मिर्च के लिचे होजब और सभी चटक जा रहा है तो उदे बाद मसाले को ड़ाल लेते हैं कि थोड़ा सा मिक्सी को भी डहा के डाल दे रहे हैं जोभी मसाले हैं कि म killing बुंट की तुझिन मसाले कुलत की अच्छह से भूंदे रहा है इंदम और बहुत अच्छा खुस्टी होँ आ रहा है जो घी बाइवसे बहुत अच्छा कुसबु होँ आ रहा है देखिए सारे मसाले को दो के हम डाल दिया चफार मसाले को घुनने में एक से दो मीनिट के करीब लग जाता है तो इसमें हम नमक कर दे रहे हैं स्वाद अनुसार कि तो यह साथ में चम्मच देखिए मैंने मिर्च पोर्टर ढ़対 जादा मिर्च पोर्टर नहीं जाले क्योंकि हर यह दाले हैं थोड़ा सा देखिए सब जीरा दाले हैं थोड़ा सा धनिया पोड़र डाल दिया अधा चमच और इसको उलट उलटके अच्छे से हम 5 मिनिट के करी मसाले को अच्छे से तम भूनेंगे देखिए मसाले अच्छे से भून गया है तो हम इसमें कस्तूरी मेथी जो है वो क्रस करके डाल दे रहे हैं इसे बहुत अच्छा अधम टेस्ट आएगा यह धाबा यह रेस्टोरेंट इस्टाइल का एकदम एक करी बना रहे हैं वाइट एक कोर्मा तो देखिए मसाले में अच्छे से तेल भी छोड़ दिया और एक खुस्बू भी बहुत अच्छा आने लगा तो हमें ने एक कटोरी करीब इसमें हम फेट के दही डाले हैं तो अभी हम गैस के फ्लेम को बंद कर दिये हैं कि में दैरिक धीन फटे ना इसको इसको कव्य फ कर दे रहें हम दर डाल के देखे कल दहीं चला औ चैंज हो गया है मझ पर नहीं हम चला लेते हैं तो देखे मेरा गेवी जो है थोड़ा गारा हो गया है ग्रेवी भी अच्छे से पग गिया है मेरा तो देखिए फ्रेंट थोड़ा समीच में पानी डाल दे रहे हैं आपको ग्रेवी जैसा पसंद हो ऐसा रख सकते हैं हम इसको प्राठे के साथ खाने वाले हैं तो इसलिए थोड़ा हम गाडाई ग्रेवी रखे हैं इस तरह से देखिए ग्रेवी को अच्छे से मिला ले रहे हैं तो ग्रेवी में जब उबाला आ जाएगा अच्छे से पक जाएगा तभी हम अंटा डालेंगे कि यदेखे gravery में उबाला गया है साथ में हम Stick or構न नहीं मिर्ण को चीरा लगा के वह डाल दे रहे हैजिसे बहुत अच्छ टेष्ट यूाइक आता है हरी मिर्ण का इसके साथ को ये देखे gravy में मेरा उबाला गया है तो फ्रेंड ये रेस्पी आप लोगों के अच्छे लगे एक कोर्मा की रेस्पी तो मुझे लाइक कीजेगा और सब्क्राइब कीजेगा मेरे चैनल को सपोर्ट कीजेगा तो हम इसमें क्या करें ना अंडा जो बॉयल करके रखे हैं चीरा लगा के वो डाल दे रहे हैं और अ इसको अच्छे से हम 2-3 मिनट एक तम अच्छे से पकाएंगे ताकि इसका रस जो है वड़े तक अच्छे से चला जाए अ इसीोट जाए आट है कि इस अ कि अ कि यह देखी कितना ओचा कलर आया सब्जी स्प एदव और बन के कि process रेडी हो गया सब्जी अधि है है तो आई हो फ्रेंड आप लोगों को यह अंडा की रेस्पी जरूर पसंद आएगी तो एक पर आप लोगों से जरूर ट्राइ कीजिएगा और कॉमेंट से बढ़ा बताईएगा कि यह सब्जी आप लोगों कैसी लगी तो फिर मैं मिलती हूँ इसी तरह से एक अगले नई रेस्पी के साथ तो आप लोगों को धेर सारा प्यार और धर्नेवाद देखिए सब्जी कितना अच्छा मेरा बन के रेडी हो गया है तो इसको हम आपको प्लेट में निकाल के दिखाते हैं यह देखिए अंडा और ग्रेवी कितना अच्छा बना है